हेलो फ्रेंड्स, मैं रिया यादव आपकी physics की mentor. Welcome to my channel Purvanchal study platform. तो आज हम physics का वो chapter that is mechanical properties of fluids का ट्यूब ऑफ फ्लो कल हमने स्टोक्स लॉ तक देखा था, आज हम उसके आगे यानी कि ट्यूब ऑफ फ्लो से देखते हैं। तो क्या होता है, a tube of flow is the bundle of stream lines having the same velocity of the liquid particles over any cross section perpendicular to the direction of flow of liquid. यानी ट्यूब ऑफ फ्लो एक बंडल होता है स्ट्रीम लाइन का जिसमें सेम वेलोसिटी रहती है लिक्विड की पार्टिकल की किसी भी क्रॉस सेक्शन के, जो कि फ्लो ऑफ लिक्विड के डायरेक्शन के परपेंडिकुलर होती है। और होता है एक स्ट्रीम लाइन फ्लो। तो स्ट्रीम लाइन फ्लो क्या होता है? Stream line flow of a liquid is that flow in which every particle of the liquid follows exactly the path of its preceding particle and has the same velocity in magnitude and direction as that of its preceding particle while cross section through that. यानी स्ट्रीम लाइन वह फ्लो है लिक्विड का जिसमें जो भी सभी पार्टिकल रहते हैं ना, वो उसी पाथ को फॉलो करते हैं जो उनका पीछे वाला पाथ फॉलो करता रहता है, उसी वेलोसिटी और उसी मैग्नीट्यूड और वही डायरेक्शन जो उनको पीछे वाला पाथ फॉलो करता है वही वो भी पाथ फॉलो करते हैं। यानी कि आप जैसे ले लीजिए एक कंटेनर है, उसमें आपने हनी डाला तो पहले तो हनी नीचे वाला मतलब कि जो आप पहले डालेंगे वो पहले आएगा, फिर उसका पाथ फॉलो करते करते सेम वेलोसिटी से फिर दूसरा वाला आएगा, फिर ऐसे मतलब लेयर्स में आप इमेजिन करिए कि वो तीन चार लेयर्स है हनी की और वो एक दूसरे का पाथ फॉलो करके आ रही, तो वो स्ट्रीम लाइन होता है। और टर्बुलेंट फ्लो क्या होता है? When a liquid moves with a velocity greater than its critical velocity, the motion of the particle of liquid become disorder और इरेगुलर। जब जो है ना लिक्विड ग्रेटर ज़्यादा वेलोसिटी के साथ और क्रिटिकल वेलोसिटी में मोशन रहता है उस पार्टिकल का, और वो डिसऑर्डर यानी कि इरेगुलर, यानी कि उस वो कभी इधर जाएगी कभी उधर जाएगी, उसका कोई फिक्स नहीं रहता, वो कैसे बहती है ऐसा कुछ नहीं। जैसे कि आप ये एग्जांपल ले लीजिए, कोई मान लीजिए जैसे होली है और छत पे से आपके ऊपर कोई पानी डाल रहा है, जब वो पानी को छोड़ता है तो ऊपर तो आपका स्ट्रीम लाइन होता है क्योंकि वो पाथ को फॉलो करता है, लेकिन जैसे ही नीचे आने वाला रहता है वो टर्बुलेंट हो जाता है क्योंकि पानी बहुत इधर उधर आप देखते आप इमेजिन कर लीजिए ना कि कैसे पानी आता है और इधर उधर हो जाता है, तो वो टर्बुलेंट फ्लो होता है। और इम्पॉर्टेंस क्या है स्ट्रीम लाइन का? The greater is the crowding of stream lines at a place, the greater is the velocity of liquid particles at that place and vice versa. यानी कि जैसे जैसे आप स्ट्रीम लाइंस को पास लाओगे ना तो उसकी वेलोसिटी बढ़ेगी, उसका प्लेस में यानी कि वाइस वर्सा होगा। जैसे कि आपको जो आप गार्डन में जो फ्लावर रहता है, आप उसके ऊपर जो पानी का छिड़काव करते हैं तो आप देखते हैं कि पीछे वाले का एरिया जो है कम रहता है, आगे वाला का एरिया ज़्यादा है, तो वहाँ पर एरिया ज़्यादा है तो वेलोसिटी और ज़्यादा होगी। तो यही हो गया स्ट्रीम लाइन का।